ये एक टॉपर की आंसर शीट है और इसमें ये चेक करो कि एग्जामिनर ने ना कहां कहां पे टिक लगाया है। एग्जामिनर ने एक टिक यहां पे लगाया, दूसरा यहां पे, तीसरा यहाँ पे, चौथा यहाँ पे और पांचवा यहाँ पे। एग्जामिनर के पास इतना फालतू का टाइम ही नहीं है कि वो ये पढ़ेगा। जो आंसर पेपर में तुम लिख के आ रहे हो ना वो कोई अलग आंसर नहीं है। हजारों बच्चे सेम आंसर लिख के आते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ना टॉपर बन जाते हैं और कुछ बच्चे ना वहीं पे एवरेज बन के रह जाते हैं। So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो यार बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी मेरे को जानते होंगे और अगर आप मेरे को नहीं जानते तो मैं अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। मैं टेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास का टॉपर रह चुका हूं। मेरे टेंथ में हंड्रेड परसेंटेज थे और ट्वेल्थ में मेरे ninety eight point five percentage थे। तो आज की वीडियो में ना मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताने वाला हूं कि आप अपने पेपर में ऐसी क्या क्या चीजें कर सकते हो जिससे जो एग्जामिनर जब आपका पेपर चेक करेगा ना तो वो मतलब खुशी से आपको अच्छे नंबर दे दे। देखो यार, आपको नहीं पता कि आपका पेपर कौन सा एग्जामिनर चेक करेगा, किस दिन आपका पेपर चेक होने वाला है, और जब आपका पेपर चेक हो रहा होगा ना उस टाइम एग्जामिनर का मूड कैसा होगा। हो सकता है वो अपने घर पे लड़ाई करके आया हो, हो सकता है आपका पेपर चेक करने से पहले उसने कोई डफर बच्चे का पेपर चेक किया हो और सारा का सारा जो गुस्सा है ना वो आपके पेपर पे निकल जाए। तो ये जो वीडियो है ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जितनी भी मैं चीजें आपको बताऊंगा ना, अगर आपने ये सारी चीजें फॉलो कर ली, मैं लिख के दे रहा हूं, जब आपका एग्जामिनर आपकी आंसर शीट चेक करेगा ना वो आपकी आंसर शीट से इतना ज्यादा इंप्रेस हो जाएगा कि जितने आपके नंबर आने थे ना उससे पांच दस नंबर आपके ज्यादा ही आएंगे। देखो, जब भी एग्जामिनर आपका पेपर चेक करता है ना तो वो कभी भी पेपर अपने दिमाग से चेक करता ही नहीं है। क्यों नहीं करता? क्योंकि देखो, फॉर एग्जाम्पल मान लो आपके पेपर में क्वेश्चन आ गया कि भाई सेरेब्रम के ना तीन फंक्शन बताओ, क्योंकि ब्रेन का एक पार्ट होता है ना सेरेब्रम, उसके कोई भी तीन फंक्शन बताओ। अब कुछ एग्जामिनर के हिसाब से वो जो तीन फंक्शन होंगे ना वो डिफरेंट होंगे, कुछ एग्जामिनर के हिसाब से वो तीन फंक्शन डिफरेंट होंगे। अब मान लो आपने जो तीन फंक्शन लिखे हैं ना वो किसी एग्जामिनर के हिसाब से सही नहीं है, ठीक है, उसको लगता है कि भाई कोई और तीन फंक्शन लिखने थे तो वो तो कट लगा देगा ना, लेकिन किसी और एग्जामिनर के हिसाब से जो तीन फंक्शन आपने लिखे हैं वो सही है। तो अब एग्जामिनर एग्जामिनर के ऊपर भी डिपेंड करता है ना कि कौन से एग्जामिनर को कौन से तीन फंक्शन इंपॉर्टेंट लगते हैं, राइट। तो ये गलती ना हो, हर एग्जामिनर को ना पेपर चेक करने के लिए एक आंसर की मिलती है। ये क्यों दी जाती है? ताकि हर एग्जामिनर जब पेपर चेक करे तो अपने हिसाब से पेपर ना चेक करे, बल्कि इस आंसर की के हिसाब से चेक करे। और ये जो आंसर की है ना, ये आपकी किस तरीके से दिखती है वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये मैंने यहाँ पे ना SST की आंसर की ली है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन ये था कि transparency is the most important feature of democracy, support the statement. अब बहुत सारे बच्चे पता है इसमें क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना वो पैराग्राफ में लिख के आएंगे। आपको ना एक गांठ अपने दिमाग में बांध लेनी है, चाहे कैसा भी क्वेश्चन हो, आपको ना जो आंसर लिखना है वो पॉइंट वाइज लिखना है। अब यहां पे देखो आंसर की में बताया हुआ है कि इस क्वेश्चन को कैसे चेक करना है। जैसे ये क्वेश्चन आपका तीन नंबर का था तो इसमें आपको टोटल तीन पॉइंट लिख के आने थे, लेकिन आंसर की में देखो यहां पे टोटल पांच पॉइंट लिखे हुए हैं और नीचे लिखा हुआ है कि अगर स्टूडेंट ने इन पांच पॉइंट में से कोई भी तीन पॉइंट लिखे ना तो वो बिल्कुल ठीक माना जाएगा, लेकिन अगर आपने इन पांच पॉइंट के अलावा कोई अगर छठा पॉइंट या एक्स्ट्रा पॉइंट लिख दिया तो आपका वो गलत हो जाएगा।
अब एग्जामिनर क्या करेगा, वो आपके आंसर को मैच करेगा कि भाई इन पांच पॉइंट में से बच्चे ने क्या तीन पॉइंट लिखे हैं। अगर आपने कोई भी पॉइंट इनसे बाहर लिख दिया ना तो वो आपका गलत माना जाएगा। और ये जो आंसर की है ना, ये आपके पांचों पेपर की बनती है और हर सेट की बनती है। और जो आपका पेपर चेक होता है ना, तो एक एग्जामिनर को एक सेट वाले पेपर मिलते हैं, दूसरे एग्जामिनर को दूसरे सेट वाले पेपर मिलते हैं। तो इस तरीके से ना सेट वाइज एग्जामिनर डिसाइड होते हैं कि भाई कौन से एग्जामिनर को कौन से सेट वाले पेपर देते हैं, और उस एग्जामिनर को उस सेट की आंसर की मिलती है, और वो जो एग्जामिनर है उस आंसर की के हिसाब से आपका पेपर चेक करता है, वो अपने हिसाब से पेपर चेक कर ही नहीं सकता। और जो ये आंसर की होती है ना, ये सारी की सारी आपके पॉइंट वाइज होती है। यहाँ पे आपको ना मैं हर क्वेश्चन दिखाता हूं, देखो जैसे ये डिस्क्राइब वाला क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें आपसे पॉइंट नहीं बोले हैं कि भाई पॉइंट बताओ, डायरेक्ट पॉइंट बताने के लिए नहीं बोला है, लेकिन इसका आंसर भी देखो आपको पॉइंट में लिख के आना है। हर क्वेश्चन देखो यार, हर क्वेश्चन आपका पॉइंट वाइज है। मैं अगला क्वेश्चन दिखाता हूं, जैसे explain the process of unification of Italy, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच नंबर का क्वेश्चन आता है पेपर के अंदर। इसमें देखो यहाँ पे पांच पॉइंट लिखे हुए हैं। तो अगर आप नोटिस करोगे, कोई भी क्वेश्चन देख लो, हर क्वेश्चन जो का जो आंसर है वो आपको आंसर की में पॉइंट वाइज दे रखा है कि भाई बच्चे ने इन पॉइंट में से आंसर लिखा है तो ठीक है, अगर इन पॉइंट के बाहर से आंसर लिखा है तो वो गलत है। अभी तो मैंने आपको ना SST के आंसर की दिखाई थी, अब मैं आपको ना मैथ के आंसर की दिखाता हूं। और हर आंसर की में ना देखो यहाँ पे गाइडलाइन लिखी होती है कि जो एग्जामिनर है वो आपका पेपर को किस तरीके से चेक करेगा, हर चीज यहाँ पे मेंशन्ड है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि एक एग्जामिनर को है ना पूरे दिन में वो सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी आंसर बुक्स चेक कर सकता है, ठीक है, और उसको कम से कम आठ घंटे लगाने पड़ेंगे दिन में। आठ घंटे में उसको टोटल बीस आंसर बुक्स उसको चेक करनी होती है। तो सारी की सारी जो गाइडलाइंस है ना वो लिखी हुई है कि जो आपको पेपर चेक करना है ना वो इस आंसर की के हिसाब से करना है। अब मैं आपको ना मैथ की आंसर की दिखाता हूं। जैसे देखो सेक्शन ए आपका ऑब्वियसली बात है एमसीक्यू वाला है। एमसीक्यू के अंदर तो यार एग्जामिनर को ज्यादा दिमाग लगाना नहीं होता, अगर मतलब बच्चे ने सही ऑप्शन करेक्ट किया तो नंबर मिल जाएंगे, वरना गलत है, ठीक है, उसमें तो कोई चक्कर होता नहीं है। लेकिन जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो दिखाता हूं, कोई बड़ा क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में देखो यहां पे आपको एक्स वाई की वैल्यू निकालनी थी। अब बहुत सारे बच्चे ना मेरे से एक चीज पूछते हैं कि भैया अगर मैथ में ना हमारे साथ क्या होता है कि हमने ना पूरा क्वेश्चन तो सही किया है लेकिन आंसर गलत हो गया, तो हमारा स्कूल टीचर क्या करता है, वो उस पूरे क्वेश्चन को गलत कर देता है, हमें उसमें आधा नंबर भी नहीं देता। लेकिन boards में ऐसा नहीं होता। boards में जो आपका क्वेश्चन होता है ना वो आपका स्टेप वाइज चेक होता है। जैसे बच्चे ने इतना स्टेप लिखा है तो उसको आधा नंबर मिल जाएगा, ठीक है, अगले स्टेप का आधा नंबर, अगले स्टेप का फिर आधा नंबर और लास्ट स्टेप का आधा नंबर। देखो ये जो क्वेश्चन था ये टोटल दो नंबर का था, इसमें टोटल चार स्टेप बने और हर स्टेप का आपको आधा नंबर मिल रहा है। अगर आपने फाइनल स्टेप यानी कि आंसर में कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई, कुछ भी हो गया, अगर आपका आंसर गलत है लेकिन आपके स्टार्टिंग के तीन स्टेप सही है ना, तो आपको डेढ़ नंबर मिलेगा मिलेगा। अब स्कूल में आपका पेपर किस तरीके से चेक होता है उससे फर्क नहीं पड़ता, आपका जो फाइनल पेपर चेक होगा ना वो इस तरीके से होगा। और ये चीज सिर्फ मैथ में अप्लाई नहीं होती, ये चाहे आपके पांचों सब्जेक्ट ले लो, हर सब्जेक्ट की जो आंसर की है ना इसी तरीके से बनती है और हर सब्जेक्ट में आपका जो पेपर चेक होता है ना वो आपका स्टेप वाइज चेक होता है। तो अभी तक मैंने जितनी चीजें बताई हैं इससे आपको दो चीजें समझनी है, आगे मैं और भी चीजें समझाऊंगा। एक चीज आपको ये समझनी है कि आपको क्वेश्चन का जो आंसर लिखना है ना वो पैराग्राफ वाइज नहीं लिखना है, क्योंकि जो आपकी आंसर की बनती है वो भी आपके पॉइंट वाइज बनती है। तो आप आंसर को जितना ज्यादा पॉइंटों में लिख के आओगे ना उतना आपके लिए बेटर है, क्योंकि एग्जामिनर को आंसर चेक करने में आसानी होगी। अब यार वो कहां पे आपके पैराग्राफ में पॉइंट ढूंढता फिरेगा, जितना जल्दी जल्दी उस एग्जामिनर का पेन चलेगा ना उतने ज्यादा नंबर तुम्हारे आएंगे। समझ में आई बात? तो कोशिश ये करो कि यार आपके एग्जामिनर का पेन रुके ही ना। मान लो आपने ना नौ क्वेश्चन बिल्कुल सही किए हैं, ठीक है, एग्जामिनर ने जल्दी जल्दी चेक कर दिया, और मान लो दसवें क्वेश्चन में आपकी थोड़ी बहुत गड़बड़ है, तो भी वो एग्जामिनर है ना आपके दसवें क्वेश्चन में ज्यादा नंबर काटेगा ही नहीं। अब ये सेम चीज है ना, मैं आपको हिंदी के पेपर में दिखाता हूं। तो यहाँ पे मैंने ना एक टॉपर की आंसर शीट ली है, तो ये उसने एक लेटर लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप नोटिस करोगे तो जो एग्जामिनर ने टिक लगाए है ना, वो देखो हर स्टेप पे टिक लगा रखे हैं, ठीक है। मतलब पूरा का पूरा जो फॉर्मेट है ना वो आपका चेक होता है। अगर आपने ये फॉर्मेट सही लिख दिया ना, ये मान लो आपके आधे नंबर तो वहीं पे आ गए। अगर आप ऐसे बच्चे हो जिसको पत्र लिखना आता ही नहीं है, मैं ये कह रहा हूं आप सिर्फ और सिर्फ है ना ये जो फॉर्मेट है ना वो सीख लो, आधे नंबर तो आपके फॉर्मेट में फ्री में मिल जाएंगे। और ये जो चीज है ना ये एग्जामिनर इतना ध्यान से देखता ही नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, अपना जो पूरा फोकस है ना वो इस बॉडी को लिखने में लगा देते हैं, वो इस फॉर्मेट पे इतना ध्यान नहीं देते। फॉर्मेट आपका फ्री के आधे नंबर देता है। और ये जो बॉडी होती है ना, टीचर इतना दिमाग लगाता ही नहीं है, टीचर के पास इतना फालतू का टाइम ही नहीं है कि वो आपकी हर लाइन को पढ़ने बैठेगा। अगर आप नोटिस करोगे तो टीचर ने ना सिर्फ दो टिक लगा रखे हैं, और ये वो वाले टिक है कि भाई ठीक है, ऊपर ऊपर से देख लिया टीचर ने कि भाई ठीक है, कोई भी मतलब स्पेलिंग मिस्टेक नहीं है, ऊपर ऊपर से देखता है। लेकिन ये जो फॉर्मेट है ना ये आपका पूरे ध्यान से देखा जाता है। तो आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट जो आपका चेक होता है ना वो आपका स्टेप वाइज चेक होता है। आपको जो आंसर लिखना है वो पॉइंट वाइज लिखना है, और आंसर आपका नीट एंड क्लीन होना चाहिए। मैं आपको दिखाता हूं, देखो तो यहाँ पे ना मैंने एक टॉपर बच्चे की साइंस की आंसर शीट ली है। तो यहाँ पे अगर आप एक चीज नोटिस करोगे, पूरा का पूरा जो बच्चे ने पेपर कर रखा है ना वो खुला खुला कर रखा है। अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि भाई यहाँ पे देखो फॉर्मूला लिखा है, ठीक है, हर स्टेप अच्छे से नीट एंड क्लीन है। अब जो एग्जामिनर होगा उसको सारे के सारे स्टेप भाई अच्छे से समझ में आ रहे हैं, पूरा का पूरा जो पेपर है ना वो एक फ्लो के अंदर चल रहा है। तो आपको जो पेपर करना है ना वो खुला खुला करना है, नीट एंड क्लीन करना है। जितने भी आपके डायग्राम होंगे वो अच्छे होंगे। मैं आपको दिखाता हूं इस बच्चे ने जो डायग्राम ड्रॉ कर रखे हैं, देखो ये डायग्राम ड्रॉ कर रखा है, कितना नीट एंड क्लीन है। राइटिंग देखोगे कितनी नीट एंड क्लीन है। जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अगर आप नोटिस करोगे अंडरलाइन कर रखा है। तो ये जो छोटी छोटी चीजें हैं ना ये एग्जामिनर को इतनी ज्यादा इंप्रेस करते हैं कि आप सोच नहीं सकते, क्योंकि एग्जामिनर का जो पूरा का पूरा फोकस है ना वो अंडरलाइन वर्ड पे जाता है। तो एग्जामिनर देखेगा कि यार इस बच्चे को तो सब कुछ आता है, मतलब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसने हाईलाइट भी कर रखा है, उसने डायग्राम भी अच्छे बना रखे हैं। तो एग्जामिनर को ना ज्यादा दिमाग खपाना नहीं पड़ेगा, उसको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज खुद से ढूंढनी नहीं पड़ेंगी आपके पेपर में, क्योंकि आपने खुद ही वो अंडरलाइन करके हाईलाइट कर रखी है। तो हमेशा कोशिश ये करो कि आपका पेपर एक तो खुला खुला हो, ठीक है, नीट एंड क्लीन आपके डायग्राम हो, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो आप अंडरलाइन जरूर करना, ठीक है। मैं इसके और डायग्राम दिखाता हूं आपको, अगर इसने ड्रॉ कर रखे होंगे तो।
हाँ देखो ये डायग्राम देखो कितना प्यारा इसने ड्रॉ कर रखा है, हर चीज इसने अच्छे से लेबल कर रखी है, तो सारी चीजें ना अपने आप मतलब समझ में आ रही है। तो आपको ना पेपर को इस तरीके से करके आना है, खुला खुला करना है, डायग्राम नीट एंड क्लीन होने चाहिए, ज्यादा कटिंग मत करो। अगर आप नोटिस करोगे इसके पेपर में ना ज्यादा कहीं पे भी आपको कटिंग नजर नहीं आएगी, कहीं पे भी कट नजर नहीं आएगा। जैसे इसने छोटा सा यहाँ पे गलती कर दी तो सिंपल एक सिंपल लाइन मारी है इसने, एग्जामिनर का ना इस कट के ऊपर फोकस भी नहीं जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, कुछ भी मिस्टेक हो गई ऐसे ऐसे मतलब स्क्रब कर देते हैं उसको पूरा। यार स्क्रब करने से ना एग्जामिनर का पूरा फोकस आप उस कटिंग के ऊपर लेके जा रहे हो, तो ये चीज आपको नहीं करनी है। और हाँ एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, बहुत सारे बच्चे यार पूरे पेपर को ना रंग बिरंगा कर देते हैं यार, रंगोली थोड़ी खेलनी है आपको पेपर के साथ। ज्यादातर तो लड़कियां यार पता नहीं मतलब कौन कौन से पेन मतलब घुसा देती है, स्पार्कल पेन, ये पेन, वो पेन, पता नहीं भाई ये इतने ड्रामेबाजी करने का ना तो आपके पास पेपर में टाइम होगा और ना ये आपको करने हैं। अगर आपके पास टाइम भी है ना तो भी मैं बोलूंगा मत करना, उस टाइम को आप ना पेपर को रिवाइज करने में यूटिलाइज करना। आपको मल्टी कलर वाले पेन लेके जाने ही नहीं है, जितने भी आपके डायग्राम है वो आपको पेंसिल से ड्रॉ करने हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आप पेन से ही अंडरलाइन कर देना, वो बहुत है, ठीक है। कोई भी पॉइंट है, कोई भी हेडिंग है, उसको अंडरलाइन कर दो। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी टॉपिक एक्सप्लेन करना है, ठीक है, जैसे सेक्सुअल Reproduction ले लेते हैं, ठीक है, तो सेक्सुअल Reproduction ये आपकी मान लो हेडिंग है, ठीक है, तो आपको अगर हाईलाइट करनी है ना तो सिंपल एक अंडरलाइन कर दो। अगर आपकी इंपॉर्टेंट, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट मतलब हेडिंग है तो आप इसके चारों तरफ ऐसे पेन से ऐसे क्लाउड बना सकते हो, इतना मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा आपको ड्रामेबाजी करने की जरूरत नहीं है। एक तो अंडरलाइन करने में आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, क्लाउड बनाने में भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, आपको ज्यादा परफेक्शनिज्म में नहीं जाना है, आपको बस इतना फोकस करना है कि पेपर में जो पूछा गया है आपको वो आंसर करना है। आंसर जो करोगे वो नीट एंड क्लीन होना चाहिए, ज्यादा कटिंग नहीं होनी चाहिए, और आंसर को पॉइंट बना के लिख के आना है। और इनफैक्ट ये चीज आप इस वीडियो के अंदर भी नोटिस कर सकते हो कि जितनी भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं ये सारी पॉइंट वाइज बता रहा हूं, तभी तो आपको समझ में आ रहा है ना। जैसे मैं पॉइंट वाइज बता रहा हूं और आपको समझ में आ रहा है, तो उसी तरीके से आपको जो आंसर लिखना है वो भी पॉइंट वाइज लिखना है, ताकि आपके एग्जामिनर को सारी चीजें अच्छे से समझ में आए और वो जल्दी जल्दी चेक करके आपके अच्छे नंबर दे दे। अब अगले पॉइंट पे चलते हैं। बहुत सारे बच्चे पता क्या करते हैं, जो रफ वर्क होता है ना वो उसी मेन शीट के ऊपर कर देते हैं। ये गलती आपको नहीं करनी है। जैसे यहाँ पे मैं आपको एक बच्चे की आंसर शीट दिखा रहा हूं, तो देखो जो भी कैलकुलेशन वाला पार्ट था उसने यहां पे किया है, ये आपको नहीं करना है। आपका जितना भी रफ वर्क है ना वो आपको कहां पे करना है, आपको ना पूरी आंसर शीट के जो सबसे लास्ट पेज है ना वहां पे करना है, और उसके ऊपर है ना रफ वर्क लिख देना ताकि एग्जामिनर को पता चल जाए कि भाई ये बच्चे का रफ वर्क है। और यहाँ पे ना रफ वर्क मत करना। और देखो यहाँ पे ना एक बच्चे ने एक और गलती कर रखी है, रफ वर्क तो कर ही रखा है, साथ में उसने कट भी कर रखा है, जो कि एक ना बहुत ही भद्दा लगता है, ठीक है। यहाँ पे देखो नीट एंड क्लीन है, लेकिन बराबर में ना ऐसे कटिंग होगी ना तो अच्छा नहीं लगता, ठीक है। तो पहली चीज आपको रफ वर्क यहाँ पे करना भी नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज, अगर आप यहाँ पे कर भी देते हो तो उसको कट नहीं करना, सिंपल ऊपर यहाँ पे ऐसे लिख दो कि रफ वर्क, बात खत्म। कटिंग जितनी ज्यादा अवॉइड कर सको ना उतनी ज्यादा अवॉइड करना। अब फाइनल चीज बताता हूं जो बच्चे ना मेरे से बार बार पूछते रहते हैं, और इनफैक्ट यही सेम चीज है ना, दो चार दिन पहले भी एक बच्चा मेरे से इंस्टाग्राम पे पूछ रहा था, और अगर आपने भी मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज फॉलो कर लेना, वहां पे भी ना मैं काफी बच्चों की जो डाउट्स है वो लाइव सोल्व करता रहता हूं। तो बच्चों को डाउट ये है कि भैया हमें जो पेपर करना है वो क्या हमें सीक्वेंस में करना है या सीक्वेंस में नहीं करना। देखो यार, मैं आपको हमेशा ये बात बोलता हूं कि जो आपका मैथ का पेपर होता है ना, ये कभी भी आपको सीक्वेंस में नहीं करना। अब मैं जिस सीक्वेंस की बात कर रहा हूं वो कौन सी सीक्वेंस है? क्या मैं क्वेश्चंस की सीक्वेंस की बात कर रहा हूं? नहीं, मैं यहां पे जो बात कर रहा हूं ना वो मैं सेक्शन की बात कर रहा हूं। जैसे आपका मैथ का पेपर है उसमें टोटल आपके पांच सेक्शन होते हैं, section A B C D E, ठीक है। अब मान लेते हैं, जैसे आपका मान लेते हैं क्या होते ही है, सेक्शन ए में आपके एक से लेके बीस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। सेक्शन बी में आपके इक्कीस से लेके पच्चीस क्वेश्चन होते हैं, सेक्शन सी में आपके छब्बीस से इकतीस क्वेश्चन होते हैं, सेक्शन डी में आपके बत्तीस से छत्तीस क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन ई में आपके छत्तीस से अड़तीस क्वेश्चन तक होते हैं, ठीक है। तो मैथ का पेपर का पैटर्न इस तरीके से होता है। तो अब मैं जिस सीक्वेंस की बात कर रहा हूं ना, वो मैं क्वेश्चंस की सीक्वेंस की बात कर ही नहीं रहा हूं। मैं यहां पे जो बात कर रहा हूं वो मैं सेक्शन के सीक्वेंस की बात कर रहा हूं। आपको जो पेपर करना है ना वो उल्टा करना है, यानी कि आपको सबसे पहले सेक्शन ई करना है, फिर डी करना है, फिर सी करना है, फिर बी करना है और लास्ट में ए करना है। अब ये क्यों करना है, ये इसका ना एक लॉजिक है। देखो अब पहले तो मैं आपको चीज समझा देता हूं। यहां पे जो सीक्वेंस मैं बता रहा हूं ना, ये मैं सेक्शन का सीक्वेंस बता रहा हूं। अब जब आप सबसे पहले सेक्शन ई करोगे तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर 36 करना है, ठीक है, फिर 37 करना है, फिर 38 करना है। अब देखो स्टार्ट आपने पेपर सेक्शन ई से किया है, लेकिन सेक्शन ई के अंदर जो क्वेश्चन आते हैं ना वो आपके सीक्वेंस में होने चाहिए। सेक्शन आप आगे पीछे कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चंस की जो सीक्वेंस है ना वो आपकी सही होनी चाहिए। अब जब आपका सेक्शन ई हो जाएगा, उसके बाद जब आप सेक्शन डी करोगे तो सेक्शन डी के जो क्वेश्चन है वो आपको किस तरीके से करने हैं, 32, 33, 34, 35 एंड 36। अब जो सेक्शन डी के क्वेश्चन है ये आपके सीक्वेंस में है। इससे क्या होगा ना, जो एग्जामिनर आपका पेपर चेक करेगा ना उसको पहले क्लियर हो जाएगा कि भाई बच्चे ने सबसे पहले सेक्शन ई किया है, फिर सेक्शन डी किया है। अगर आपने सेक्शन के अंदर ही चीजें आगे पीछे कर दी ना, क्वेश्चन आगे पीछे कर दिए, मान लो सेक्शन ई में आपने 38 क्वेश्चन पहले कर दिया, फिर 36 कर दिया, फिर 37 कर दिया, इससे ना जो एग्जामिनर है वो आपका चिढ़ जाएगा। क्यों चिढ़ जाएगा? क्योंकि उसको क्वेश्चन ढूंढने पड़ रहे हैं। लेकिन आपने पहले मेंशन कर दिया कि भाई मैंने सेक्शन ई स्टार्टिंग में किया है, सेक्शन ई के जो क्वेश्चन है वो मेरे सीक्वेंस के अंदर है। और पेपर मैं उल्टा करने के लिए क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे भी ना एक लॉजिक है। देखो जो आपके सेक्शन ई वाले क्वेश्चन होते हैं ना, ये आपके ज्यादा नंबर वाले होते हैं, तो आपको ना स्टार्टिंग में वो क्वेश्चन करने हैं जो आपके ज्यादा नंबर के हैं। क्यों? क्योंकि यार आपको पता नहीं है जब आप पेपर सोल्व करोगे ना तो लास्ट में आपके पास टाइम बचेगा या नहीं बचेगा, राइट। और अगर आपने पेपर सीधी तरीके से किया, ठीक है, तो लास्ट में आपका सेक्शन ई बच जाएगा और लास्ट में आपके पास टाइम नहीं है, तो सेक्शन ई में आपके वो क्वेश्चन छूट जाएंगे जो आपके ज्यादा नंबर के हैं। लेकिन अगर आपने पेपर इस तरीके से किया ना, तो आपका अगर मान लो लास्ट में आपके पास कम टाइम बचता है तो सेक्शन ए वाले क्वेश्चन छूटेंगे और सेक्शन ए में आपके कौन से क्वेश्चन है जो एमसीक्यू है, जो आपके एक एक नंबर के हैं। अगर आपके पास मान लो लास्ट में पांच मिनट है और आपके सारे एमसीक्यू बचे हुए हैं, ठीक है, मान लो आपके बीस एमसीक्यू बचे हुए हैं, तो यार वो एमसीक्यू एटलीस्ट आप लास्ट के टाइम अपने फ्रेंड से पूछ तो सकते हो।
लेकिन जो सेक्शन ई वाले क्वेश्चन है ना, अगर आपके लास्ट में वो रह गए ना, वो तो आप अपने फ्रेंड से पूछ के भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना, वो तो आपको लिखने पड़ेंगे। लेकिन जो एमसीक्यू है वो आप अपने फ्रेंड से पूछ लिया। वैसे मैं चीटिंग वगैरह प्रमोट नहीं करता हूँ, ठीक है, पहले ही बता देता हूँ। और कभी भी यार आपको ना अपने फ्रेंड के आंसर पे भरोसा नहीं करना चाहिए, हो सकता है आपका फ्रेंड आपको गलत बता दे, लेकिन मैं आपको ना ये बैकअप बता रहा हूँ, ठीक है, दिस इज योर बैकअप कि अगर आपने पेपर सीधे तरीके से किया तो लास्ट में आपके सेक्शन ई के लिए आपके पास ज्यादा टाइम नहीं बचेगा और ये सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो सब्जेक्टिव है, पांच पांच नंबर वाले क्वेश्चन है, और ये छूट गया ना, इसका एक क्वेश्चन भी छूट गया ना, आपका इतना बड़ा नुकसान हो रहा है, पांच नंबर का नुकसान हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? लेकिन अगर आपने पेपर उल्टा किया तो लास्ट में अगर आपका एक दो क्वेश्चन छूट भी गया, वैसे छूटना नहीं चाहिए लेकिन छूट भी गया तो आपका दो नंबर का पेपर छूटेगा, क्योंकि एक क्वेश्चन एक नंबर का, मान लो दो क्वेश्चन छूट गए तो दो नंबर का पेपर छूटेगा, आपको कम दुख होगा। तो आपको पेपर जो करना है ना वो इस सीक्वेंस में करना है, हमेशा पहले वो क्वेश्चन करने जो आपके ज्यादा नंबर के हैं। क्लियर है एवरीवन, समझ में आया? अब देखो सेक्शंस आप आगे पीछे कर सकते हो, ठीक है, लेकिन उस सेक्शन के अंदर जो क्वेश्चंस का सीक्वेंस है ना वो आपका सीधा होना चाहिए। अब जैसे आपने पहले सेक्शन ई किया तो सेक्शन ई के जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में चलने चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया मान लो मैं सेक्शन डी के क्वेश्चन कर रहा हूं, ठीक है, सेक्शन ई के मैंने सारे कर लिए, सेक्शन डी के कर रहा हूं, और सेक्शन डी के करते टाइम मान लो मेरा मेरे को 34 क्वेश्चन नहीं आता, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जगह छोड़ देनी है। क्वेश्चन को देख के अंदाजा लगा लेना कि यार ये जो क्वेश्चन है ना, मान लो मेरा एक पेज में आएगा तो एक पेज की जगह छोड़ देना, ठीक है। और लास्ट में आपको ना फिर जब पेपर आप रिवाइज करोगे ना तो वो खाली पेज आपको दिखेगा ना, तो आपको मतलब तुरंत याद आ जाएगा, अरे ये क्वेश्चन तो मेरा रह गया था। समझ रहे हो? अगर आपने जगह नहीं छोड़ी ना तो हो सकता है कि पेपर रिवाइज करते टाइम आप फिर से भूल जाओ कि यार ये क्वेश्चन मेरा हुआ था कि नहीं हुआ था। लेकिन अगर आपको खाली जगह नजर आएगी ना तो आपको तुरंत याद आ जाएगा कि यार ये क्वेश्चन तो मेरा अभी अटेम्प्ट करना रहता है। और मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, जितनी चीजें मैंने आपको अभी बताई है ना, सिर्फ और सिर्फ ये चीजें फॉलो कर लो, ये जो चीजें है ना ये आपके इतने अच्छे नंबर दिला देंगी कि आपको खुद पता नहीं होगा। मैंने ये जो चीजें आपको बताई है ना, ये सारे के सारे मैंने एक टॉपर बच्चे के सीक्रेट बताए हैं, क्योंकि यार मैं खुद एक टॉपर रह चुका हूं, मेरे को पता है कि जो टॉपर बच्चा होता है वो आखिर ऐसी क्या चीजें करता है जिसकी वजह से वो टॉपर है। तो जितनी भी मैंने आपको चीजें बताई हैं ये प्लीज एक बार फॉलो कर लेना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं इन चीजों से ना आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट ही दिखेगा, तो प्लीज इनको फॉलो करना। और अगली वीडियो जो मेरी आ रही है ना वो पेपर प्रेजेंटेशन के ऊपर आ रही है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि जब मैं वो वीडियो अपलोड करूं ना तो आपको पता चल जाए, ठीक है। और देखो यार इस टाइप की वीडियो को बनाने में लिटरली मेरी बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। ये जो वीडियो मैंने बनाई है ना, ऐसा नहीं है कि मैं कैमरा ऑन कर रहा हूं और कुछ भी बोल रहा हूं। इस वीडियो में जन मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पे देखो आपको नजर आ रहा है, पूरी प्रिपरेशन की है मैंने, सारे पॉइंट्स लिखे हैं मैंने। देखो यहाँ पे कट भी किया कि ये पॉइंट बोलना है, ये पॉइंट नहीं बोलना, ठीक है। सारी चीजें मैंने अच्छे से मतलब पूरी प्लान करके मैंने ये वीडियो बनाई है। तो ऐसा नहीं है कि वीडियो बना रहा हूं कुछ भी बोल रहा हूं, ऐसा नहीं है, सारी चीजें प्रॉपर प्लान होती है। तो मेरी मेहनत की यार इतनी सी रिस्पेक्ट कर लेना कि प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को यार अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना, ताकि ये जो चीजें मैंने आपको बताई है ना ये ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचे और ज्यादा से ज्यादा बच्चों की हेल्प हो, ठीक है। तो जितनी भी बेसिक चीजें ना, लाइक शेयर सब्सक्राइब जितनी भी चीजें जल्दी से कर दो यार, ताकि मेरे को भी मोटिवेशन मिले यार।
अब जैसे आप मेरे से मोटिवेट होते हैं ना, उसी तरीके से मैं भी आपसे मोटिवेट होता हूं। जब आप मेरे को सपोर्ट करोगे तभी तो मेरे को मजा आएगा ना इस टाइप की वीडियो बनाने में। तो इस वीडियो को यार ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कर देना। अब इसी के साथ यार इस वीडियो को एंड करते हैं और जाते जाते देखो मैं इतना ही बोलूंगा कि अभी ना आपके पास लिटरली बहुत कम टाइम बचा है और ये जो कम टाइम है ना, इसमें अपनी पूरी जो जान है ना वो झोंक दो। ये जो टाइम है ना ये डिसाइड करेगा कि या तो तुम टॉपर बन जाओगे या तुम अभी जहां पे हो ना वहीं पे रह जाओगे। तो प्लीज अपनी पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी मेहनत के साथ ना अपनी पूरी जितनी जान लगा सकते हो ना पूरी जान लगा दो। और बाकी यार मैं तो हूं ही आपको गाइड करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। अब जल्दी से जाओ यार, पढ़ाई में लग जाओ। Bye bye bye.